नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. इसी महीने के 15 और 16 तारीख को pakistan के Islamabad में Shanghai Cooperation Organization की मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसमें भारत की तरफ से डॉक्टर Jaishankar सर पार्टिसिपेट करते हैं। क्योंकि ये एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है तो इसीलिए भारत के पास एक बहुत ही अच्छा मौका था जहां पे हम अपने फॉरेन पॉलिसी को रखते, अपने विचार को रखते। और वैसे भी डॉक्टर Jaishankar सर जब भी किसी भी ग्लोबल प्लेटफॉर्म से कुछ कहते हैं तो वो चीज़ ऑटोमेटिकली हेडलाइंस बन ही जाता है। इस बार भी कुछ वैसे ही हुआ जहां पे डॉक्टर Jaishankar सर ने बहुत ही कैटेगोरिकली pakistan और China को कहा कि जिस तरीके से आप लोगों का फॉरेन पॉलिसी है या आप लोगों का जो बिहेवियर है अपने पड़ोसियों के खिलाफ, ये कंप्लीट तरीके से Shanghai Cooperation Organization को जो बनाने के पीछे का जो मकसद था उसको कंप्लीट तरीके से ये फेल करता है। डॉक्टर Jaishankar सर ने pakistan और China को क्या कहा इसको भी हम जानेंगे, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा हम एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन जान लेते हैं Shanghai Cooperation Organization के बारे में, तब जाके हमें चीज़ और भी अच्छे तरीके से समझ में आएंगी और तभी हमें यह भी समझ में आएगा कि डॉक्टर Jaishankar सर ने ऐसा क्यों कहा कि जिस तरीके से China और pakistan का बिहेवियर है अपने पड़ोसियों को लेके, ये कंप्लीट तरीके से Shanghai Cooperation Organization का जो प्रिंसिपल है उसके अगेंस्ट है। तो जैसा कि इसके नाम में ही छुपा हुआ है Cooperation, तो एक चीज़ तो हमें यहीं से समझ में आ गया कि इस पूरे ग्रुप को बनाने के पीछे का मकसद था कि जितने भी जो इसके मेंबर्स रहेंगे तो उनके बीच में जो भी दरार है या उनके बीच में किसी भी बात को लेके अगर कोई मतभेद है तो उसको ख़त्म किया जाएगा, उसको रिजॉल्व किया जाएगा और आपस में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी डेवलप किया जाएगा, ताकि जो हमारा एरिया रहे वो सुरक्षित रहे और हम बढ़ चढ़कर व्यापार कर सकें, टूरिज्म को प्रमोट कर सकें, अपने जो कल्चर्स वगैरह हैं उसको हम प्रमोट कर सकें। तो ये एक बहुत ही बेसिक तरीके से मैंने प्रयास किया रखने का Shanghai Cooperation Organization को बनाने के पीछे का मोटिव। इसको बनाया गया था साल 2001 के जून के महीने में। इसके पहले एक और ग्रुप था जिसका नाम था शंघाई 5, उसको बनाया गया था साल 1996 में और शंघाई 5 का ही ये एक अपडेटेड वर्जन है Shanghai Cooperation Organization. तो जब शंघाई 5 था तो उसको बनाने के पीछे का मकसद क्या था, तो साल 1991 में जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन होता है तो वहां से 15 नए देशों का फॉर्मेशन होता है। तो इनको देखने के बाद और भी जो छोटे-मोटे ग्रुप्स हो या कस्बे होते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं एस्पायर कर रहे थे कि अपने आप को वो इंडिपेंडेंट कर लें। तो इसी बीच में क्या होता है कि वो पूरा जो एरिया होता है यूएसएसआर का, या जो आज के डेट में हम देख पा रहे हैं तजिकिस्तान वगैरह हो गया या उज़्बेकिस्तान हो गया, तो ये सारे जो एरियाज थे वो काफ़ी डिस्टर्ब हो गए थे। तो इन्हीं सब चैलेंजेस से निपटने के लिए बनाया गया था शंघाई 5 और उसके बाद उसको अपडेट करके बनाया गया Shanghai Cooperation Organization. ये फिलहाल इसमें नौ मेंबर्स है और जो लेटेस्ट एडिशन है वो है ईरान का। डॉक्टर Jaishankar सर के द्वारा जो कहा गया, अगर उसको हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो उनका कुछ ये कहने का मतलब था कि बीते कुछ सालों में pakistan और China काफ़ी क्लोज आए हैं। तो pakistan और China के क्लोज आने से भारत को परेशानी नहीं है, लेकिन बहुत सारे हमारे पास ऐसे एविडेंसेस आए हैं जहां पे China क्या करता है, वो pakistan को फंड करता है और उस फंडिंग के हिसाब से pakistan बहुत हद तक हमारा जो कश्मीर का एरिया है वहां पे वो terrorism को प्रमोट करता है। और उसके बाद pakistan ऑफिशियली China का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को ज्वाइन कर रखा है, जिसके कारण क्या हुआ कि आज जो pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है वहां पे China का बहुत सारे जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स वगैरह है वो वहां पे चल रहे हैं। तो जैसे ही pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में China का एंट्री हो जाता है तो अब यहाँ पे भारत को pakistan और China दोनों से निपटना पड़ेगा, जो कि किसी भी तरीके से भारत जैसा जो डेवलपिंग नेशन है वो वॉर में जाना अफोर्ड नहीं कर सकता है। जो एक बेसिक आइडिया था Shanghai Cooperation Organization को बनाने का, वो किसी भी तरीके से terrorism, separatism या extremism को कंट्रोल करना था। अगर आप इन तीनों वर्ड्स को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये तीनों वर्ड आपस में कनेक्टेड हैं। जहां पे किसी भी तरीके से separatism मूवमेंट शुरू होता है तो वहां पे ऑटोमेटिकली extremism भी आ जाता है, जहां पे extremism आ जाता है वहां पे फिर terrorism भी आ जाता है। तो यही कुछ कहना था हमारे डॉक्टर Jaishankar सर का कि जब Shanghai Cooperation Organization को बनाया गया था तो इसको बनाने के पीछे का जो तीन उपदेश था वो तीनों उपदेश आज के डेट में कहीं ना कहीं फेल होता हुआ दिख रहा और इसके लिए China और pakistan दोनों ही बहुत हद तक रिस्पॉन्सिबल हैं। और साथ में डॉक्टर Jaishankar सर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि जो फिलहाल जियोपॉलिटिकल कंडीशन हो रखा है पूरे दुनिया में, ये सच में अपने आप में काफ़ी सीरियस है। अगर मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल दूं तो जो फिलहाल बांग्लादेश का इकोनॉमिक सिचुएशन हो रखा है, यहाँ पे नो डाउट उनकी सरकार की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। लेकिन अगर आप बांग्लादेश की इकॉनमी को कोविड के पहले देखेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि उनकी जो इकॉनमी थी वो सच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही थी। अगर आप बांग्लादेश की इकॉनमी को pakistan के साथ कंपेयर करते हैं तो आपको ये मालूम पड़ता है कि एक तरफ pakistan की जो इकॉनमी थी वो डिक्लाइन कर रही थी और आज भी कर रही है, वहीं पे दूसरी तरफ जो बांग्लादेश की इकॉनमी थी वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही थी, क्योंकि कोविड आ जाता है और कंप्लीट तरीके से लॉकडाउन लग जाता है और उसके बाद रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हो जाता है। तो इसके कारण क्या होता है कि एक जो सप्लाई चेन होता है वो कंप्लीट तरीके से डिसरप्ट हो जाता है। और साथ में बीते कुछ सालों में जिस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ी है या साल 2022 में pakistan में एक मैसिव फ्लड आता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो भी छोटे-मोटे फैक्ट्रीज वगैरह होते हैं pakistan में उनको काफ़ी नुकसान पहुंचता है। तो मोर और लेस डॉक्टर Jaishankar सर का कहना था कि हमारे पास बहुत सारे और भी चैलेंजेस हैं, लेकिन जिस तरीके से हम छोटी-मोटी बातों को लेके आपस में उलझे रहते हैं तो उससे जो Shanghai Cooperation Organization का जो बनाने के पीछे का पर्पस था वो कंप्लीट तरीके से डिफीट होता हुआ दिख रहा। जहां पे समय दर समय China के द्वारा एग्रेसिव पॉलिसीज को दिखाया जाता है, जहां पे हमारे जो फोर्सेस होते हैं उनके साथ गालवान में क्लैश होता है या वो पूरा जो एरिया है वहां पे अभी भी टेंशन किसी भी तरीके से कम नहीं हुआ है। समय दर समय जो हमारा अरुणाचल प्रदेश है उसको भी China खुद का एरिया क्लेम करता है। तो जैसे सामने वाला देश बिहेव करता है तो उसके बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए भारत को भी कुछ करना पड़ेगा। तो जब भी किसी भी तरीके से कोई भी देश डिफेंस में इन्वेस्ट करता है तो वहां पे क्या होता है कि एक बहुत बड़ा जो पैसा होता है वो सिर्फ और सिर्फ डिफेंस में निकल जाता है। तो अगर आप इतना बड़े अमाउंट को डिफेंस में इन्वेस्ट करेंगे तो इसका एक और मतलब होता है कि आपको वो जो पैसा है वो किसी और एरिया से आपको काट के वहां पे भेजना पड़ा। तो इसके कारण क्या होता है कि जो भी सरकार अपने पॉलिसीज को बनाते हैं उसको ढंग से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आज के डेट में China की जो इकोनॉमिक पॉलिसी है वो बहुत अच्छी है। बहुत सारे China ने इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं अलग-अलग देशों में, जिसके कारण क्या है कि बहुत बड़ा जो अमाउंट है China का वो फंसा हुआ है। और उसके बाद अगर आप किसी भी तरीके से अपना ओवर एग्रेसिव पॉलिसीज को दिखाते हैं तो उससे क्या होता है कि आप बहुत सारे वैसे देशों को इकट्ठा कर लेते हैं जिनके संबंध आपके साथ अच्छे नहीं हैं, जो कि एग्जैक्टली अभी हम देख सकते हैं मिडिल ईस्ट में जिस तरीके से हुआ है। बहुत सारे ऐसे देश हैं जो सामने आके अब इसराइल को क्रिटिसाइज कर रहे हैं।